नमस्कार दोस्तों, आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें nykaa Share में एक बहुत भयंकर गिरावट देखने को मिली थी। इसलिए आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि nykaa Share में इतनी बड़ी गिरावट क्यों आई और उसके बाद हम करेंगे इस शेयर का टेक्निकल एनालिसिस। तो सबसे पहले अगर हम डिस्कस करते हैं इस शेयर में इतनी बड़ी गिरावट क्यों आई, तो उसके पीछे एक सिंपल रीज़न था दोस्तों। यहाँ पर कल के ट्रेडिंग सेशन में इस शेयर का लॉक इन पीरियड खत्म होने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हो on November 10 lock in period will get over. तो दोस्तों अगर आपको पता नहीं है लॉक इन पीरियड क्या है तो मैं आपको बता दूं कि जो भी इन्वेस्टर्स और फाउंडर्स आईपीओ के पहले ही कोई भी कंपनी में अगर इन्वेस्ट कर देते हैं तो फिर आईपीओ लिस्ट होने के बाद में उनके लिए एक साल का लॉक इन पीरियड रहता है। मतलब आईपीओ समझो अगर टेंथ नवंबर 2021 को लिस्ट हुआ और आपके पास नायका के शेयर इससे पहले ही थे, आईपीओ के पहले ही आपके पास अगर ये शेयर्स थे, तो आप एक साल तक इस कंपनी के शेयर्स नहीं बेच सकते। तो दोस्तों एक साल का लॉक इन पीरियड जो है वो कल ख़त्म होने वाला है, टेंथ नवंबर 2022 आ गया है। तो ये जो एक साल का लॉक इन पीरियड है वो अभी आप देख सकते हो इन्वेस्टर्स और प्रमोटर्स के लिए कल ख़त्म होने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों जो नायका का 67% शेयर होल्डिंग है वो कल लॉक इन पीरियड से बाहर आ जाएगा। इसका यह अर्थ है कि दोस्तों यहाँ पर 310 मिलियन शेयर्स मार्केट में ट्रेडिंग के लिए अवेलेबल हो जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर गिरावट के पीछे सिंपल रीज़न है कि इस शेयर का जो सप्लाई है वो कल बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। यहाँ पर 310 मिलियन शेयर्स सेल करने के लिए रेडी हो जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों सप्लाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और डिमांड तो आपको पता ही है अभी ऑलरेडी कम है। डिमांड कम क्यों है? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर पूरे वर्ल्ड में खास करके यूएस और यूके में रिसेशन का भी खतरा है और इस वजह से यहाँ पर सब कंट्रीज़ की इकोनॉमी डाउन ट्रेंड में जा रही है अभी। इसलिए दोस्तों यहाँ पर ऐसी जो भी newly listed loss making companies है उनके शेयर्स की डिमांड अभी बहुत ज़्यादा कम हो गई है। और अगर नायका में सप्लाई बहुत ज़्यादा बढ़ता है तो यहाँ पर और ज़्यादा गिरावट आने की संभावना रहेगी। इसी वजह से दोस्तों आज भी इस शेयर में गिरावट आई। और दोस्तों आज की गिरावट इस शेयर में हमें 3 बजे के बाद में ही देखने को मिली है। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं इस शेयर का टेक्निकल एनालिसिस। तो दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर 1049 का लेवल एक अच्छा सपोर्ट है क्योंकि इस शेयर ने अपनी क्लोजिंग इस लेवल के ऊपर ही दी है, तो 1049 का एक अच्छा सपोर्ट है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो है 982 का लेवल। दोस्तों पहले भी दो बार ये शेयर इसी लेवल पर सपोर्ट ले चुका है, तो यहाँ पर अगर बहुत ज़्यादा गिरावट आती है तो 982 का सपोर्ट एक अच्छा सपोर्ट रहेगा।
दोस्तों, अगर हम अप्लाई करते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स, तो यहाँ पर एमएसीडी और आरएसआई दोनों अप्लाई हो चुके हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस शेयर में जो एमएसीडी है वो अभी तो बुलिश था, यहाँ पर आप देख सकते हो ग्रीन कलर के हिस्टोग्राम जनरेट हो रहे थे, पर आज इस शेयर में हमें एक बेरिश क्रॉसओवर देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर एमएसीडी तो अभी बेरिश हो सकता है। और अगर हम बात करते हैं आरएसआई की, तो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स भी वापस से अभी 40 के नीचे आ गया है। तो एमएसीडी और आरएसआई अभी धीरे धीरे करके वापस बेरिश हो गए हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में खरीदारी करने की, तो यहाँ पर मुझे खरीदारी करने का कोई मौका नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो आज के ट्रेडिंग सेशन में इस शेयर में एक बहुत बड़ा बेरिश कैंडल जनरेट हुआ है। तो इसका यह अर्थ है कि ये शेयर नाइन एटी टू रुपीज़ तक भी आ सकता है। इसलिए मैं तो इस शेयर में अभी बाइंग नहीं करूंगा। आप इस शेयर में दोस्तों तभी बाय करो जब ये शेयर एक अच्छा रिवर्सल दिखाता है। और दोस्तों अगर आपके पास कोई भी होल्डिंग है तो आप इस शेयर में 1040 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो, क्योंकि अगर ये शेयर इस सपोर्ट को तोड़ेगा तो उसके बाद ये शेयर 982 तक आएगा, और अगर ये शेयर इस सपोर्ट को भी तोड़ देगा, 982 के लेवल के भी नीचे चला गया, तो उसके बाद ये शेयर 950 तक भी आ सकता है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो का एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।